जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए video में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने किसी भी Android mobile phone के अंदर जो Google Assistant का feature होता है इसको कैसे आप डिसेबल कर सकते हैं, इसको कैसे आप ऑफ कर सकते हैं या इसको कैसे आप बंद कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले पर आ जाना है और सबसे ऊपर आपको गूगल का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इसको आप ऐप के जरिए भी खोल सकते हैं और जैसे ही मैं आपको ऊपर दिखा रहा हूँ इस तरीके से भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो गूगल को आपको सिंपल से ओपन कर लेना है। जब गूगल को आप ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको गूगल का जो आइकन दिखाई देता है उस पर क्लिक करना है। गूगल के आइकन पर जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको कॉर्नर में आप जब देखेंगे राइट साइड में सीधे हाथ की तरफ तो आपको आपकी आईडी का एक लोगो दिखाई देता है और इस लोगो पर आपको क्लिक कर लेना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है जिसका नाम है सेटिंग्स। इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं और हमको जो चाहिए इसमें वो है Google Assistant. तो यहाँ पर Google Assistant का आपको सिक्स्थ नंबर पर, छठे नंबर पर एक ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। तो अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, यानी कि नीचे की तरफ अपने जो ऑप्शंस हैं उनको यहाँ पर ले जाना है और नीचे की तरफ जब आप इसको ले जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है और इस ऑप्शन का नाम है जर्नल। ये जर्नल वाला जो ऑप्शन है ये आपको इसके अंदर ढूंढना है, फाइंड आउट करना है और इसको ओपन कर देना है। जब इस पर आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन Google Assistant का है। ये तरीका है जहाँ से आप इसको ऑफ या ऑन कर सकते हैं। तो जैसे देख सकते हैं ये ऑलरेडी यहाँ पर ऑन हो रखा है, इनेबल है। तो जब मैं इसको डिसेबल करूँगा यहाँ से तो इसको यहाँ से मैं ऑफ कर सकता हूँ। टर्न ऑफ पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये ऑफ हो चुका है और अब मेरे मोबाइल फ़ोन के अंदर Google Assistant काम नहीं करेगा। अगर आप इसको ऑन करना चाहते हैं तो इसको यहाँ से इनेबल कर दें और ऑफ करना चाहते हैं तो इसको यहाँ से डिसेबल कर दें, जैसे मैंने अभी किया है। दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि अब आपको समझ में आ गया होगा और ऐसी जानकारी भरी वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।